नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गाय के दूध और पैकेट दूध के बारे में। हम इन दोनों में अंतर, गुण और उनके स्वास्थ्य लाभों के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, गाय के दूध के निम्न तथ्य है। गाय के दूध को प्राकृतिक दूध माना जाता है क्योंकि यह प्राकृतिक रूप से उत्पन्न होता है और किसी प्रक्रिया से नहीं गुजरता है। गाय के दूध में विटामिन डी, calcium, protein और अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं। गाय के दूध का सेवन शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है और हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। गाय के दूध में लैक्टोज यानी दूध शक्कर होती है, जिसे शरीर आसानी से पचा सकता है। गाय के दूध का नियमित सेवन आंतों को स्वस्थ रखने में मदद करता है और डायरिया जैसी समस्याओं को कम करने में सहायता प्रदान करता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं पैकेट दूध के तथ्य के बारे में। पैकेट दूध को उच्च तापमान और homogenization की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, जिससे इसके गुण और पोषक तत्वों में कुछ हानि हो सकती है। पैकेट दूध में बच्चों और वयस्कों के लिए आवश्यक विटामिन और मिनरल्स की कमी हो सकती है। पैकेट दूध में बैक्टीरिया विशेष रूप से प्रोबायोटिक्स के लाभ को कम कर सकते हैं, जो पाचन और प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। पैकेट दूध को उचित तरीके से संग्रहित करने के लिए बहुत सारे केमिकल और प्रसंस्करण का उपयोग होता है, जिससे इसके पोषक तत्वों में हानि हो सकती है। दोस्तों, अब हम गाय के दूध और पैकेट दूध के तुलनात्मक लाभ की बातें करते हैं। गाय के दूध में पोषक तत्वों की अधिकता होती है और यह स्वास्थ्य के लिए बेहतर माना जाता है। गाय के दूध में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर के रोगों से लड़ने में सहायता प्रदान कर सकते हैं। पैकेट दूध उपयोगी हो सकता है जब गाय के दूध की उपलब्धता संकटमय हो, लेकिन यह गाय के दूध के तुलनात्मक गुणों में कमी हो सकती है। गाय के दूध को खाने के बाद कई लोगों को गैस या पेट की समस्याएं नहीं होती हैं, जबकि पैकेट दूध के खाने से कई लोगों को गैस या पेट की समस्याएं होती है। तो दोस्तों, और रोचक एंड मजेदार वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे कि नई वीडियो की जानकारी आपके पास सबसे पहले पहुंचे।